नमस्कार सदन दिन्वर में आपका स्वागत है मैं हूं मुहमत फातेह टीपू लोगसभा की कारवाही अनिश्यत काल के लिए स्थगित हो गई है इससे पहले आज राश्ट्रपती के अभी भाश्र पर धन्यवाद प्रस्ताओ पर चर्चा का प्रधान मंतरी नरेंदर मुदी ने सदन में जवाब दिया उन्होंने एक और मौका देने के लिए जनता का आभार जताया कॉंग्रेस और उसके साथी दलों की आलोशना की राश्ट्रपती के अभी भाश्र पर धन्यवाद प्रस्ताओ पर चर्चा आज भी जारी रही इस बुलेटन में अगले आदे घंटे में देखेंगे दोनों सदनों में आज क्या कुछ रहा खास लेकिन सबसे पहले नजर सुर्खियों पर लोग सभा में प्रधाद मंत्री नरेंद्र मोटी नराश्ट्रपती के अभी भाशर पर धन्यवाद प्रस्ताओ पर चर्चा का दिया जवाब कहा देश की जनता ने उनकी नीटियों नियत और निष्ठा पर जताया भरोसा विकसित भारत के निर्माल की ओर बढ़ रहा है देश प्रधान मंत्री ने सम्विधान आरक्षन हिंदूओं के मुद्दे पर कॉंग्रेस को घेरा कहा कॉंग्रेस देश में घलत इरादे से फैला रही है अराजकता और छूट इतिहास में तीसरी सबसे बड़ी हार के बाद भी जना देश को नहीं समझ रही है कॉंग्रेस राश्ट पती के अभी भाषण परधन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा के बाद लोकसभा की कारवाही अरिश्चित काल के लिए सधित अठारवी लोकसभा के पहले सत्र की उत्पादकता सो फी सधी से अधिक राज़नास सिंग की और से लाए गया इने पक्षकेर व्युवार की निंदा का प्रस्ताव पारित राज्य सभा में राश्ट्रपती के अभीभाश्र परधन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा विभिन्द दलों के सदस्यों ने बहस में लिया हिस्सा सभापती जगदीर धंकर ने तीन नए सदस्यों को दिलाई सदन की सदस्ता की शपत लोगसभा में राश्ट्रपती के अभीभाश्र पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा का प्रधाद मंतरी नरेंदर मोदी ने जवाब दिया उन्होंने कहा कि जनता ने हमारे दस साल के ट्रेक रिकॉर्ड को देखा है उनकी नीतियों नियत और निष्ठा पर भरोसा जताया है और लगतार तीसरी बार देश की सिवा करने का मौका दिया ये लोगतांतरी के विश्यों के लिए गौरोफ पूर्ण घटना है पढ़ानमंतरी ने कहा कि कुछ लोगों का दर्द वो समझ सकते हैं लगतार जूट फैलाने के बावजूद उन्हें भारी हार का सामना करना पड़ा हम तुष्ठी करन नहीं बलकि सन तुष्ठी करन की नीति पर चले हैं हमारा एक मात लक्षे नेशन फरस्ट है इस देश ने लंबे अर्चे तक तुष्ठी करन की राजवीती भी देखी इस देश ने लंबे अर्चे तक तुष्ठी करन का गवणनेंस का मोडल भी देखा देश ने पहली बाद सेक्विलर्यम का एक पूरा हमने जो प्रयास किया और वो हमने तुष्ठी करन नहीं संतुष्ठी करन के विचार को ले करते हैं हम चले हैं और जब हम संतुष्ठी करन की बात करते हैं तो इसका मतलब है कि हर योजना का सेचुरेशन गवर्ननस की आखरी व्यक्तिता कुहतेने की हमारी जो संकल्पना है इसको परिपूर्ण करना और जब हम सेचुरेशन के सिध्धान को लेकर चलते हैं तब सेचुरेशन सच्चे अर्थ में सामाजी की न्याय होता है सेचुरेशन सच्चे अर्थ में सेक्यूलरिजम होता है और उसी को देश की जन्ताएं हमें तीसरी बार बिठा करके महर लगा दी है अधरिया सभापती जी अपीजमेंट ने इस देश को तबह करके रखा है और इसलिए हमने जस्टिस तो आल अपीजमेंट तो नन इस द्धान को लेकर करके हम चले आधरिया सभापती जी ये बिश्वास विक्सिक भारत संकल्प से सिद्धी का विश्वास है आधरिये सभावती जी जब आज आधी का जंग चल रहा था और जो भाव देश में था जो जोस्ता उत्साता उमंग था जो विश्वास था कि आज आधी लेकर रहेंगे आज देश के कोटी कोटी जनों में वो विश्वास पादा हुआ है जिस विश्वास के खारें आज विक्सिक भारत होना एक प्रकार से उसकी मजबूत नीव इस चुनाओं में सलान्याद हो चुका है जो ललक आज आधी के अंदोलन में थी वही ललक विक्सित भारत के इस सपने को साकार करने में हैं आधनिय सवापती जी आज भारत के लक्ष बहुत विराट है और आज भारत को एक ऐसी सिटी पे दस साल में पहुचा है कि हमें खुद से हिस्ट परधा करनी है हमें ही अपने पुराने रेकॉर्ड तोड़ने हैं और नेक्स लेवल पर हमें हमारी विकांज की आत्रा को ले जाना है दस वर्सों में हारत विकांज की जिस हुचाई पर पहुचा है वो हमारी परतिस परधा का एक मार्क बन चुका है एक बेंच मार्क बन चुका है पिछले दस साल में हमने जो स्पीड पकड़िये है परधान मंत्री नरेंद मुदी ने कहा कि कॉंङरेस के इतिहास का पहला मौका है जब लगतार तीन बार सौ का आकडापार नहीं कर पाई है उन्होंने कॉंगरेस नेताओं से कहा कि देशके दरदेश को समझने की कोशिश करो और उसे सुईकार करो आधनियत सभापती जी, चोबिस के चुनाव में कॉंग्रेस के लिए भी इस देश की जनता ने जनादेश दिया है और इस देश की जनादेश है कि आप नहीं बेठिये भी पग्जमाई बेठो और तरक खतम हो जाएं तो चीटते रहो चिलाते रहो आधनियत सभापती जी, कॉंग्रेस के इतिहास का ये पहला मौका है जब लगा तार तीन बार, लगा तार तीन बार, कॉंग्रेस सोका आंकड़ा पार नहीं कर पाई है कॉंग्रेस के इतिहास में ये तीसरी सबसे बड़ी हार है तीसरा सबसे खराब प्रदर्शन है अच्छा होता, कॉंग्रेस अपनी हार्च विकार करती जनता जनारदन के आदेश को सरांखों पर चड़ाती आत्ममंधन करती लेकिन ये तो कुछ सिर्शाथन करने में लगे हुए है और कॉंग्रेस और उसकी इकोसिस्टेम दिन रात बिजली जला करके हिंदुस्तान के नागरिकों के मन में ये प्रस्थाबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि उन्होंने हमें हरा दिया है प्रधान मंतरी नरेंद्र मूदी ने कहा कि लोकसभा चुनाव के नतीजों में कॉंग्रेस के साथी दलों के लिए एक संदेश है उन्होंने कहा कि अब कॉंग्रेस पार्टी 2024 से अब एक परजीवी कॉंग्रेस के नाम से जानी जाएगी यह चुनाव इन साथीओं के लिए भी एक संदेश है आधनिय समापती जी अब कॉंग्रेस पार्टी 2024 से एक परजीवी कॉंग्रेस पार्टी के रुप से जानी जाएगी 2024 से जो कॉंग्रेस है वो परजीवी कॉंग्रेस है और परजीवी वो होता है जो जिस शरीर पर उस शरीर के साथ रहता है यह परजीवी उसी को ही ठाता है कॉंग्रेस भी जिस पार्टी के साथ गड़बंदन करती है उसी के वोट ठा जाती है और अपनी सहयोगी पार्टी की इवत पर वो फलती भूती है और इसलिए कॉंग्रेस परजीवी कॉंग्रेस बन चुकी है पेपर लीक मामले पर प्रधान मंतरी नरेंद मूदी ने कहा कि सरकार ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए अत्यत गंभीर है और युद्ध अस्तर पर कदब उठाये जा रहे हैं भविश्य के साथ खिलवाल करदे वालों को छोड़ा नहीं जाएगा आधनियर राजपति महोदया ने अपने उद्वोशन में पेपर लीक पर भी चिंता जताई है मैं भी देश के हर जियार्थी को देश के हर नव जवानों को कहूंगा कि सरकार ऐसी गटनाओं को रोकने के लिए अत्यंत गंभीर है और युद्वस्तर पर हम अपनी जिम्मेवारियों को पूरा करने के लिए एक के बाद एक कदम उठा रहे है युवाओं के बविश्च के साथ खिलवार करने वालों को कत्ताई छोड़ा नहीं जाएगा नीट के मामले में पूरे देश में लगातार गिरप्तारिया की जा रही है केंदर सरकार पहले ही एक कड़ा कानून बना चुकी है परिशा कराने वाले पूरे सिस्टिम को उक्ता करने के लिए जरूरी कदम उठाए जा रहे है प्रधान मंतरी ने कहा कि कॉंग्रे सत्ता में रहते हुए सेरा को कमजोर कर रही है लेकिन विपक्ष में भी जाने के बाद ये प्रयास चारी रहा है उन्होंने कहा कि अगनिवीर के मुद्दे पर भी लोगों को गुमरा करने का प्रयास विपक्ष कर रहा है और आधरनिय सभापती जी ये बालग बुद्धी देखिए के राफेल के छोटे छोटे खिलोने मना करके उडाने में मजा लेते थे देश की सेना का मजा को डाते थे अध्यक जी कॉंग्रेस ऐसे हर कदम का हर रिफॉर्म का विरोध करती है जो बारत की सेना को मजबूती दे बारत की सेना को मजबूत बनाए माने सदशों सभा की कारवाई माने प्रदान मंचीज के भाशन तक के बढ़ाई जाती है और सभा की कारवाई सारी कारवाई पूर्म तक बढ़ाई जाती है आदेनिया सभापती जी समय देने के लिए और समय का विश्थार करने के लिए मैं आपका रुदेश्या भार वेक्त करता हूँ आदेनिय स्भापती जी अब कॉंग्रेस के लोगों को ये पता चल गया है कि हमारे नव जवानों की उर्जा हमारे साइनिकों का आत्म बन ही हमारे ससस्त्रबरों की सबसे बड़ी शक्ति है आर अब इस पर हमला करके और एक नया तरीका सेना में बड़ती को लेकर सरा सर जुठ खलाया जा रहा है ताकि लोग मेरे देश के नवजवान मेरे देश की रक्षा करने के लिए सेना में न जाए उनको रोकने के लिए सड़ेंत्र हो रहा है परदान मंत्री ने हाथरस दुरगटना को लेकर सदन में गहरा शोक जताया और पीड़ितों को हर संभव मदद का भरोसा जताया आधनिय सभापती जी इस समय चर्चा के बीच अभी मुझे एक दुखत खबर भी दी गई है यूपी के हाथरस में जो भगदर हुई उसमें अनेकों लोगों की दुखत मुर्ति होने की जानकारी आ रही है जिन लोगों की इस हाथ से में जान गई हैं मैं उनके प्रती अपनी सम्वेदन अव्यक्त करता हूँ मैं सभी गायलों के जल्द से जल्द ठीक होने की कामरा करता हूँ राज्य सरकार की देखरेग में प्रशासन राहत और बचाव कारे में जुटा हुआ है केंद्र सरकार के वरिष्ट उत्रपदेश सरकार के लगातार संपर्ग में है मैं सदन के माद्यम से सभी को ये भरोसा देता हूँ कि पीडितों की हर तरसे मदद की जाएगी अठारवी लोगसभा के पहले सतर का समापन हो गया लोगसभा की कारवाही अनिश्चितकाल के लिए सगित हो गई है पहले सतर के दौरान सदन की उत्पादत्ता सो फिसदी से ज्यादा रही माननिये राष्टपती जी ने 27 जून 2024 को संबेत दोनों सदनों के सदश्यों को संबोधित किया उसी दिन मैंने राष्टी कॉंग्रेस के नेता स्री रहुल गांदी जी को नेता प्रतिपश के रूप में माननिता दी और इस आशे की गोशना सदन में की गई कल और आज 18 घंटे से अधिक चर्चा के बाद सदन ने माननिये महमें राष्टपती जी के अभिभाशन पर धन्यवाद प्रस्ताओं को पाईद किया इस चर्चा में कुल 68 माननिय सदस्यों ने भागी दारी की तता 50 से अधिक माननिय सदस्यों ने अपने वक्तियों सभा पटल पर रखे माननिय सदस्यों के वक्तियों के अंत में माननिय प्रधान मंती जी ने चर्चा का उत्तर दिया इस दोरान नियम 377 के अधिन 41 मामले सधन के पटल पर रखे गए तदा कुल 338 पत्रों का सधन सभा पटल पर रखा गया सथ के दोनान निर्देश 373 के अधिन सभा में मानिय मंतियोदारा तीन वक्तियों भी दिये गए लोगसभा के इस सथ की कार्य उक्तवत अता लगबक 103 103 परतिशत रही मानिय सदशगन में सथ के प्रार्मिक दिनों में सधन में कुशल संचालन के लिए अठारवी लोगसभा के निर्वाचित सदश्यों को शपत अथा परतिगान कराने के लिए माननी राश्पतिजी दारा न्युक्त प्रोटेम स्पीकर स्री भरतरवी मैताब तता सभापती पालिका के सदश्यों का हार्दिक आभार व्वेक्च करता हूं मैं सभापती तालिका में शामिल, अपने मान्ये सात्यों का सदन के संचालन में इनके सयोग के और योगदान के लिए भी आभार वेक्ट करता हूं। मैं मानने प्रधान मंती जी, मानने संसदी कारे मंती, सभी मानने मंतीगर्ण, नेता प्रतिपर्ष, विहिंदलों के नेताओं और मानने सदश्चों के प्रतिवी उनके सयोग के लिए अत्यदिक आबारे हूं। मैं आप सभी की ओर से प्रेस और मीडिया के मित्नों का धन्यवाद करता हूँ लोगसभा में राश्टपती के अभीभाशन पर धन्यवाद प्रस्ताओ पर चर्चा के दौरान विबख्ष के व्योहार को लेकर रख्षा मंतरी राजनाज सिंग ने निंदा प्रस्ताओ पेश किया इस प्रस्ताओ का ग्रह मंतरी अमिश शाह ने अनुमोधन किया इसके बार इस प्रस्ताओ को धौनी मस्द से पारिद कर दिया गया राष्ट पती जी के अभीभाशन के दौरान धन्यबाद प्रस्ताओ पर जब चर्चा हो रही थी उस समय जब प्रधान मंत्री जी का संबोधन चल रहा था जिस प्रकार से विपक्ष के द्वारा संसदी या मर्यादाओं का लगातार तार तार जिस तरीके से किया गया है मैं यह प्रस्ताओ करता हूँ कि इस कृट की यह पूरी पूरा सदन भर्षना करता है मैंने सभी मानिय सदश्चों को परियाप्त समय प्रियाप्त अफसर दिया सभी दलों को देर राती तक बोलने का अफसर दिया प्रतिपश्च के मेता को नवब मिनिट से ज्यादा बोलने का अफसर दिया लेकिन माने सदश्य ये संसधिय परंप्राओं के अनुरूप नहीं है ये आपका आचरन ये आपका विहार न तो संसधिय आचरन के अनकूल है न देश के लोकतंत के लिए उचित है गलत करता है गर्मांति मेसमाने वर अक्सामांत्री जीन ने परका है इसका मैं अनुवधन और आप से अगिरभ करता हूं कि इसको शदन के सामने रखा जाहिए स्विकृत करने के लिए प्रश्ट ये कि प्रस्तु प्रस्ताओं को स्विक्ट किया जाए जो सदश प्रस्ताओं के पक्ष में हा के है जो सदश प्रस्ताओं के ना के है मेरे विचार में निन्ने हाँ वालों के पक्ष में हुआ हाँ वालों के प्रस्ताओं स्विक्ट हुआ राज्य सभा के सभापती जगदीब धनखड ने आज तीन नए सदस्यों को सदन की सरस्ता की शपत दिलाई सभापती ने सुबा सदन की कारवाही शुरू करते हुए भारतिय के मुनिस पार्टी के पीपी सुनीर कॉंग्रेस के जोस्त के मड़ी और आईउएमल के हारिस बीरन को सदन की सरस्ता की शपत दिलाई इसके बाद सभापती ने दो सदस्यों मदन राठोड और बीड़ा मस्थान राव यादो को जरम दिन की शुप कामनाय दी सभापती ने सदन के पटल पर आवश्यक दस्ता वेज रखवाए जिसमें वित और जर्शक्ती मंत्राले समेथ कई मंत्रालेयों से जुड़े पत्र सभा के पटल पर रखे गए राजस्भा में आज भी राश्टरपती के अभिभाश्ण पर धन्यवात प्रस्ताव पर चर्चा हुई विबिन दलों के सदस्यों ने चर्चा में हिस्सा लिया और धन्यवात प्रस्ताव पर अपने विचार सदन में रखे यह जो अभीभाशन है यह समगरता में होलिस्टिक है और यह विक्सित भारत को की विकास यात्रा को कैसे आगे बढ़ाया जा रहा है इसके बारे में बहुत चिंतन करके उस वक्तवे में बहुत डीटेल से लिखा गया है और यह हम सब के लिए बहुत ही प्रेणादाई भी है जिसे हम सब लोग विक्सित भारत को पूरा करने के लिए लगे हुए है मैं यहां यह भी कहना चाहता हूँ कि जो उन्होंने सरकार की पॉलिसीज सरकार के प्रोग्राम्स कारिक्रम्स जो उन्होंने उद्रित किये हैं वो दोनों बातों को प्रतिलक्षित करते हैं एक तो वो प्रतिलक्षित करते हैं कि वर्तमान में किस तरीके से देश आगे बढ़ रहा है और दूसरा किस तरीके से यह कारिकरम और यह नीतिया यह पॉलिसीज देश को विक्सित भारत बनाने में दूर गामी प्रभाव छोड़ रही हैं उसको भी उद्रित करता है यह हम सब लोगों को द्याव इंफ्रस्ट्रक्चर की बाते हुई रोड रेलवेज एर कनेक्टिविटी इस सब के बारे में बहुत बड़े पहमाने पर अच्छी बाते लोगों ने की है और मैं समझता हूँ यह प्रशन से नहीं है कि देश का इंफ्रस्ट्रक्चर एक अच्छा शे में हमको यह कनेक्रीटिविटी बढ़ाने के अवशकता है बैट ट्रेंज के अवशकता नेश्चित तौर पर है और इसमें औरoln के स्कीम के तहिश जो हर अपिदेश के हर जिलों में मिल रही आजकल, वो ऐसे जिलों में भी मिले, ताकि उनको राज्य के कैपिटल से जोड़ा जाए, मैं समझता हूँ, महारास्ते एक ऐसा राज्य है, जो कहीं जिले मुंबई से अभी जोडने रहे, कि मुंबई में उनको स्लॉट नहीं मिल रही है और जगा नहीं मिलने के कारण, मुंबई से शेर से कनेक्टिविटी अगाज्यों की मिलने में बड़ी दिक्कत होती है, तो हमारी ये रिक्वेस्ट है कि सरकार इस पे ध्यान दे, ड्रोन का इस्तमाल बड़े पैमाने में देश में करने की मनशा प्राइम मिनिस्टर रखी ह मैं समझता हूं, नमो ड्रोन दीदी योजना जो बनाई गई है, उसके द्वारा बड़े पैमाने में खास करके महिलाओं को निश्यत तौर पर रोजगार देने के बाते सवापती मोड़े इसमें किये गई है. बनाई प्राइम सब्सक्राइब। अब्सक्राइब तिक जाखभाएब। अर्ण wann अनरे अर अनराइ के जर अजय पजाब दस्मेह हिरे अचिव्यमेश हाय make video interpreters अर्ण इर्ण आज़ प्रावल के अपर अड़्यूर्य के मनन은 जौर्ण थैन ले प्रीष्ण इस खास पेशकर्ष में बस इतना ही आप हमारा ये कारिकरम यूट्यूब चैनल पर भी डेख सकते हैं मुझे दीजिए इजासत देखते रहिए संसर टीवी नमस्कार मुझे देखते हैं